हेलो स्टूडेंट्स, आज हम worksheet 10 को स्टडी करेंगे, जिसमें हम Lesson 2 अम्ल, क्षार एवं लवण को डिस्कस करेंगे। अब इस वर्कशीट में अगर हम देखें तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सभी अम्लों के रासायनिक गुण समान होते हैं। क्यों समान होते हैं? क्योंकि अम्ल धातु के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है, इसीलिए हम कह सकते हैं कि सभी अम्लों में हाइड्रोजन गैस होता है। अब अगर हम इस एसिड में अगर विद्युत का चालन करते हैं, जैसा कि आप चित्र में भी देख रहे हैं, अगर हम जलीय विलयन या डाइल्यूट सॉल्यूशन हम किसी भी एसिड का ले लें और उसमें अगर हम विद्युत प्रवाहित करें तो सर्किट, जैसे आप देख रहे हैं, सर्किट कंप्लीट है और बल्ब का जलना, बल्ब का जलना बताता है कि इस सर्किट में विद्युत का प्रवाह हो रहा है। तो विद्युत प्रवाहित हो रही है, इसका मतलब कि इस सॉल्यूशन में आयंस प्रेजेंट है। तो HCl या कोई भी अम्ल जो है वो जलीय विलयन में अपने रिस्पेक्टिव आयंस में डिसोसिएट होती है। उसी तरह से अगर हम ग्लूकोज को देखें, ग्लूकोज का जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयंस नहीं डिसोसिएट होते, इसीलिए हम कह सकते हैं कि ग्लूकोज का विलयन विद्युत का चालन नहीं करता और ये एसिडिक प्रॉपर्टीज शो नहीं करता। अब जलीय विलयन में ही HCl hydrogen ions दे रही है, है ना। ड्राई अवस्था में हाइड्रोजन आयंस नहीं फॉर्म होते, जलीय अवस्था में ही हाइड्रोजन आयन पानी के अणु के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोनियम आयन फॉर्म करता है, जो एसिडिक कैरेक्टर या अम्लीय प्रकृति शो करता है। उसी तरह से अगर हम क्षार को देखें तो क्षार भी जलीय अवस्था में ही OH आयंस देता है। तो जितने भी क्षार हैं वो उनको हम एल्कलीज कहते हैं। किसको एल्कलीज कह रहे हैं? जो क्षार, क्षारक पानी में डिसॉल्व हो जाते हैं। सारे क्षारक पानी में डिसॉल्व नहीं होते, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि all alkalis are bases but all bases are not alkalis. सभी क्षारक एल्कली नहीं होते या क्षार नहीं होते। उसी तरह से एसिड को हम पानी में बूंद बूंद करके मिलाते हैं, क्योंकि ये एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है या एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, इसलिए एसिड को हम पानी में ऐड करते हैं, ना कि पानी को हम एसिड में। अब इस वर्कशीट में अगर हम क्वेश्चंस देखें तो हमें 5 क्वेश्चंस दिए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है alcohol do not show acidic character. अब अल्कोहल एसिडिक कैरेक्टर नहीं शो करता। HCl ड्राई अवस्था में या शुष्क अवस्था में लिटमस का रंग परिवर्तन नहीं करता। और थर्ड, एक्वस सॉल्यूशन में ही एसिड विद्युत का चालन करता है। तो अगर हम फर्स्ट क्वेश्चन को देखें, जैसे वर्कशीट के शुरू में हमने स्टडी किया था कि ग्लूकोज भी हाइड्रोजन आयंस फॉर्म नहीं कर रहा, उसी तरह से अल्कोहल भी जलीय अवस्था में हाइड्रोजन आयंस नहीं फॉर्म करता। अभी जैसे आप चित्र देख रहे हैं, यहाँ पर हमने ग्लूकोज की बात की है, तो उसी तरह से अल्कोहल भी हाइड्रोजन आयंस नहीं देता, तो अल्कोहल भी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता या अम्लीय गुण नहीं दर्शाता। सेकेंड क्वेश्चन में क्योंकि शुष्क अवस्था में हाइड्रोजन आयंस फॉर्म नहीं होते, हाइड्रोजन आयंस केवल पानी की उपस्थिति में फॉर्म होते हैं और वो हाइड्रोजन आयंस वाटर के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोनियम आयन फॉर्म करता है। ये hydronium ion acidic character show करता है। तो रिएक्शंस जैसे कि आप ऊपर देख रहे हैं, तो ये रिएक्शंस भी हमें मेंशन करने हैं। HCl dissociate होके हाइड्रोजन आयन फॉर्म हो रहा है और ये हाइड्रोजन आयन फिर पानी के साथ अभिक्रिया करता है। थर्ड क्वेश्चन में हमें ये बताना है कि मॉलिक्यूल्स रिस्पेक्टिव आयंस में डिसोसिएट हो रहे हैं। सल्फ्यूरिक एसिड डिसोसिएट हो रहा है हाइड्रोजन आयन और सल्फेट आयन में, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड मैग्नीशियम आयंस और हाइड्रोक्सिल आयन में, और हाइड्रोजन आयन डिसोसिएट हो रहा है हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोजन आयोडाइड डिसोसिएट हो रहा है हाइड्रोजन और आयोडाइड में। उसी तरह से हमारा थर्ड और फिफ्थ क्वेश्चन सेम है, वो कहता है कि एक्वस सॉल्यूशन में ही एसिड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है। क्यों? क्योंकि एसिड एक्वस सॉल्यूशन में ही डिसोसिएट होता है इनटू इट्स रिस्पेक्टिव आयंस, और ये जो उसके आयंस हैं that is responsible for the conduction of electricity. So hope students आपको ये क्वेश्चंस और उनके आंसर्स समझ में आ गए होंगे। And thank you for watching this video and enjoy doing answers.